हरियाणा के पंचकुला शहर में स्थित है 8वीं शताब्दी का पौराणिक bhima devi मंदिर, जिसे उत्तर भारत के खजुराहो के नाम से जाना जाता है। इस मंदिर का संबंध महाभारत काल से जुड़ा हुआ है। कहते हैं कि bhima devi माँ दुर्गा का ही एक स्वरूप है और हिमाचल प्रदेश के पश्चिमी हिमालय में bhima devi भीम रूपा स्वरूप में प्रकट हुई थीं और ऋषियों को सुरक्षा प्रदान किया था। bhima devi मंदिर संरक्षित स्मारक में शामिल है। इस मंदिर का पता 1974 में उस वक्त चला था जब पुरातत्व विभाग ने यहाँ खुदाई की थी। खुदाई में मंदिर परिसर में लगभग 100 प्राचीन मूर्तियां मिली थी। मंदिर की वास्तुशैली समकालीन खजुराहो और भुवनेश्वर मंदिरों में दिखने वाली शैली की तरह है, इसलिए इस मंदिर को उत्तर भारत के खजुराहो के नाम से जाना जाता है। bhima devi मंदिर की खुदाई के दौरान सभी देवी देवताओं की मूर्तियां पाई गई थी, जिसमें शिव, पार्वती, विष्णु, गणेश और कार्तिकेय आदि की मूर्तियां थीं। इनमें से ज्यादातर मूर्तियों को संग्रहालय में रखा गया है। पुरातत्व विभाग ने अनुमान लगाया है कि मंदिर में मुख्य देवता भगवान शिव हो सकते हैं। उन्होंने इन मूर्तियों को 4 भागों में बांटा है। पहला, हिंदू देवी देवताओं की मूर्तियां। दूसरा, अप्सरा, सहायक, गंधर्व और आकाशीय संगीतकारों की मूर्तियां। तीसरा, पशु की आकृति और चौथा, समकालीन समय के कामुक चित्र। हिंदू मान्यता के अनुसार माता bhima devi महाशक्ति जगदम्बा शाकंभरी देवी का ही एक स्वरूप है। माँ bhima devi हिमालय के शिवालिक पर्वतों पर तपस्या करने वालों की रक्षा करने वाली देवी है। जब हिमालय पर्वत पर असुरों का अत्याचार बढ़ा, तब भक्तों के निवेदन से महामाया ने bhima devi का भयानक रूप धारण किया था। माँ bhima devi नीले वर्ण वाली और 4 भुजाओं में चंद्रहास नामक तलवार, कपाल और डमरू धारण करती हैं। bhima devi मंदिर हरियाणा के पंचकुला जिले के pinjore शहर में है। बताया जाता है कि इस मंदिर का निर्माण 8वीं से 11वीं सदी के बीच हुआ था। इस मंदिर को गुर्जर प्रतिहार के शासनकाल के दौरान बनवाया गया था। मंदिर परिसर में ही pinjore garden है और इसका पौराणिक संबंध पांडवों से है। कहते हैं कि पांडव अपने अज्ञातवास के दौरान pinjore में ही रहे थे और उन्होंने यहाँ माँ काली की पूजा और यज्ञ किया था।